से हम लोग की बहाली हुई है ना, तब से ऐसा चलता आ रहा है। बिना आंदोलन का आज तक हम लोग को कुछ मिला ही नहीं। सरकार डर से ये पार्ट पार्ट में तोड़ तोड़ कर अलग अलग बनाया है कि कहीं एक एकजुट नहीं हो जाए तो हमारी सरकार नहीं चली जाए। शिक्षक ही जो है ना सरकार को गिराते हैं और शिक्षक ही सरकार को बनाते हैं।
भेदभाव बंद करो। बंद करो बंद करो। NIOS शिक्षकों के साथ अन्याय बंद करो। बंद करो बंद करो। बिहार सरकार होश में आओ। होश में आओ होश में आओ। NIOS प्रशिक्षित शिक्षकों को प्रकाशन तिथि बदलना होगा। बदलना होगा बदलना होगा। NIOS शिक्षकों का रिज़ल्ट प्रकाशन तिथि बदलना होगा। बदलना होगा बदलना होगा। शिक्षकों के साथ अन्याय बंद करो। बंद करो बंद करो। बिहार सरकार होश में आओ। होश में आओ होश में आओ। शिक्षकों के साथ भेदभाव बंद करो। बंद करो बंद करो। बंद करो बंद करो। बंद करो बंद करो। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी नहीं चलेगी। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी नहीं चलेगी। बिहार सरकार होश में आओ। होश में आओ होश में आओ। बिहार सरकार होश में आओ। होश में आओ होश में आओ।
हम लोग के साथ सरकार बहुत बड़ी भेदभाव हकमारी कर रही है। हम लोग बिहार सरकार के सारे नियमों को फॉलो किया और प्रशिक्षित शिक्षक के रूप में बहाल हुए थे। सारी डेडलाइन जो उनको था प्रशिक्षण का इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस, तब तक हम लोग पूर्ण रूप से प्रशिक्षित हो गए थे। लेकिन NIOS और बिहार सरकार के मिली भगत से ये हम लोग को बहुत बड़ी हकमारी हो रही है। जैसे कि प्रकाशन तिथि, रिजल्ट प्रकाशन तिथि 22 मई होने के कारण नवनियुक्त माना जा रहा है, जिससे हम लोग को पाँच साल की सेवा का कोई गणना नहीं और उससे हम लोगों को वेतन में भारी कटौती होगी। और इंक्रीमेंट तो खैर मारा जावे करेगा, जब पाँच साल सेवा का गणने नहीं होगा तो फिर तो भारी कटौती में होना ही होना है। इसी को लेकर के हम लोग आज आक्रोश मार्च कर रहे थे।
और इससे क्या क्या नुकसान है सर?
नुकसान हम लोग को जब पाँच साल सेवा का गणना नहीं होगा तो मानिए हम लोग 2019 के बाद नवनियुक्त शिक्षक हो गए तो वेतन के सबसे पहले और सीनियरिटी, सेवा का सीनियरिटी भी तो कम जाएगा, आर्थिक नुकसान तो भी होना ही होना है। और सरकार का जो ये प्राथमिक शिक्षा निदेशक का लेटर है, उनके अनुसार से हम लोग को रिकवरी भी भरना पड़ेगा।
ये कुछ और, और भी शिक्षक यहाँ पे मौजूद है, उनसे भी जानते हैं कि आखिर इतना आक्रोश होने की क्या वजह है और क्यों आखिर इतना आप लोग आक्रोश में हैं। परिचय दें सर।
और धन्यवाद मनोज जी। मैं बिहार पंचायत नगर प्राथमिक शिक्षक संघ अध्यक्ष फतेहपुर रविशंकर कुमार।
सर, अचानक ऐसी क्या हो गई कि आप लोग इतना बड़ा, इतने आक्रोश में आ गए और यहाँ पे काफ़ी बैनर और पोस्टर लगाकर आप लोग सरकार को विरोध कर रहे हैं?
ये मनोज जी, अचानक नहीं है, जब से हम लोग की बहाली हुई है ना तब से ऐसा चलता आ रहा है। बिना आंदोलन का आज तक हम लोग को कुछ मिला ही नहीं। ये तो आंदोलन है NIOS के तहत जो प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं हमारे शिक्षक भाई, उनके लिए है। ऐसे बता दे कि हम लोग की बहाली जब 2003 से शिक्षा मित्रों की बहाली से स्टार्ट हुई, 2005 में हुई, 2006 में हुई, उसके बाद जो है वो टेट की बहाली हुई। और जब भी बहाली हुई सरकार जो है हम लोग को दोहरे नज़र से देखती है। कभी भी नहीं चाहिए कि इन लोग को वेतनमान मिले, समान काम समान वेतन मिले। हम लोग जो है हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट सब लड़ाई लड़ कर यहाँ तक पहुँचे हैं, जो हम लोग को समान एक से छोटी सी सैलरी दी जा रही है। अब NIOS के तहत जो प्रशिक्षण किए हैं वो पाँच साल के बाद इनकी जो है डेट फिक्स की जा की जाएगी। जो प्रशिक्षण डेट है, जिसमें प्रशिक्षण इन्होंने प्राप्त कर लिया, हमारे शिक्षक भाई सब प्रशिक्षण प्राप्त कर लिए, डेट तो वही निर्धारित होना चाहिए ना। अब पाँच साल आप इनको जो है हकमारी करिएगा। अभी कुछ दिन पहले नवनियुक्त शिक्षकों का जो है बिना एग्रीमेंट का पेमेंट हो गया। और जगह देखिए कुछ ज़िलों में जो है एग्रीमेंट के साथ पेमेंट हुई। अब है कुछ शिक्षकों को जो है सेवा पुस्तिका, नए शिक्षकों जैसे है शारीरिक शिक्षक हमारे प्रखंड में बहाल हुए हैं। कुछ दिन पहले टेट शिक्षक भी हमारे प्रखंड में बहाल हुए, उन लोग को जो है ऑफिस की चक्कर काटते रहते हैं और सर्विस बुक के लिए। अपना जो है NIOS के तरह तहत जो आज हम लोग धरना दिए हैं और एक प्रतियाँ जलाए हैं। मैं भी इनसे सरकार से मैं गुजारिश करूँगा कि जो हमारा प्रशिक्षण तिथि है, जैसे तीन साल का कोर्स है मनोज जी, जैसे बीए का मैं फाइनल एग्ज़ाम तीन साल का दिया, 2012 में मैं एडमिशन लिया तो फाइनल मेरा पंद्रह में हो जाना चाहिए। अब जाके उन्नीस में करिएगा तो ये सात साल जो बीच में इसकी भरपाई कौन करेगा? यही बस हम लोग को मांगे।
सर, अभी जो आप बोल रहे थे कि कुछ टीचर का इंक्रीमेंट कि कोई कोई ज़िले में इंक्रीमेंट हुआ और उसके साथ वेतन मिला उनको, और कोई कोई ज़िले में ऐसा हुआ कि उनको नहीं हुआ, यानी कि जाहिर सी बात है कि सरकार दो नीति कर रही है।
नहीं जी जी, सबसे पहले तो इन्होंने 2005 या 6 में देखिएगा प्रखंड शिक्षक, समझ गए, पंचायत शिक्षक, ऐसे ऐसे पार्ट पार्ट करके तोड़ना चाह रही है। आज हम लोग जो अलग अलग संघ यहाँ नजर आ रहे हैं ना, वो सरकार की देन है, ना कि हम लोग शिक्षक की। शिक्षक एक बुद्धिजीवी व्यक्ति है और कहीं ना कहीं जो शिक्षकों से बढ़कर कोई भी पद यानी जो है वो नहीं होता है। और शिक्षकों को जो है वो सरकार डर से ये पार्ट पार्ट में तोड़ तोड़ कर अलग अलग बनाया है कि कहीं एक एकजुट नहीं हो जाए तो हमारी सरकार नहीं चली जाए। शिक्षक ही जो है ना सरकार को गिराते हैं और शिक्षक ही सरकार को बनाते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं, शिक्षकों का कहना है कि सरकार हम लोगों के खिलाफ काफ़ी दुर्नीति कर रही है और हम लोगों को भी आपस में विभाजन करके रखी है, अलग अलग गुट बना करके रखी है ताकि हमारी कुर्सी बची रहे और हमारा कुर्सी इसी तरह कायम रहे। कुछ और भी टीचर यहाँ पे मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं।
मैं शिवभजन कुमार, जिला मीडिया प्रभारी टी एस गया का। सरकार का रवैया ही है कि शिक्षकों का मनोबल तोड़ करके रखें, ये आगे अपने जो हकीकत मांग है उस मांग को ना रख पाएँ, ऐसे ऐसे शिक्षकों को बरगला करके रखें ताकि उसी में उलझा हुआ रहे। यदि आपने 31 मार्च 2019 को ट्रेन कौन करवाया? बिहार सरकार, शिक्षा विभाग और एमएचआरडी, यानी भारत सरकार और बिहार सरकार का सभी पदाधिकारी मिल करके करवाए। और जो सर्टिफिकेट इशू डेट है, और जब आप उतना दिन से वेतन दे रहे हैं, 2031 मार्च 2019 के बाद से जब वेतन आप दे रहे हैं, उसके बाद फिर आप ही कह रहे हो कि नहीं ये इनको नवनियुक्त माना जाएगा। बताइए ये कहाँ तक जायज़ है, है ना? तो बहुत हकमारी कर रहे हैं, यानी तोड़ने का मकसद ही है कि इन लोग का एकदम तोड़ करके रखे, उलझाए रखें और कुछ चुनावी माहौल में ऐसा आए कि नहीं अब इन लोगों का वेतन को मैं बढ़ा दे रहा हूँ, ये सब अति गलती है, उसको सुधार दिया गया। यानी फिर मैसेज जाएगा समाज में, खुशी खुशी होगा, उसका वोट देगा, फिर सरकार बनेगा।
कहने का मतलब है जब सर चुनाव आता है तो सरकार जुमलाबाजी करती है कि आपका वेतन बढ़ा देंगे।
एक बिल्कुल बिल्कुल, तो अभी घटाएगी नहीं तब फिर जुमलेबाजी रखने के लिए उसका मुद्दा ही क्या रह जाएगा।
अच्छा, जैसे जैसे चुनाव आएगा फिर आप लोग का सैलरी बढ़ने बढ़ने का भाषण शुरू हो जाएगा।
एकदम बिल्कुल हाँ हाँ, उसी तरह के जो घटा दिया है और उसी को दे दिया जाएगा ताकि उसका सत्ता बना रहे, बरकरार रहे, मौजूद रहे और मनोबल का तोड़ करके मरोड़ करके एकदम बर्बाद करके रखे इस लोग का। यानी सरकार को पूरी तरह से पूरे ये प्रदर्शन सर देखिए, पूरे बिहार में हर प्रखंड में आज जो शिक्षा विभाग का जो लेटर है उसके प्रतियों को जलाया गया है, जो नाजायज लेटर निकाला गया है उसका कोई ताल्लुकात ही नहीं रखता है इसमें, है ना। तो इन्हीं चंद शब्दों से मैं बताना चाहूँगा कि बिहार सरकार आप अपने जो रवैया है उस रवैया का बदलाव करें, वरना आपका जो सत्ता के चलते आप इधर उधर बरगलिंग कर रहे हैं, शिक्षकों का भरवाने का काम कर रहे हैं, ये नहीं चलेगी।
सर अगर आप लोग इतना बड़ा प्रदर्शन कर रहे हैं, अगर सरकार आपकी मांगे पूरी नहीं करती है तो क्या करेंगे आप?
और उग्र प्रदर्शन जस्ट होने वाला है, जिला मुख्यालय में धरना प्रदर्शन होने जा रहा है, सड़क से लेकर के ऊपर तक प्रदर्शन होगा, क्योंकि सड़क से संसद तक के ये सिर्फ NIOS वाला ही इसमें नहीं रहेंगे, बल्कि जो NIOS से नहीं किए हैं उन लोग का भी नैतिक समर्थन। देखिए अभी बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ का है, बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक जो भी संघ है उन लोग का भी समर्थन अब मिलना जा, जारी हो गया है और सड़क से लेकर संसद तक इसका आवाज़ और बुलंद।
बिहार में ऐसे कुल कितने शिक्षक होंगे जिनके साथ ये अन्याय किया जा रहा है?
सत्तर हजार प्लस हैं।
सत्तर हज़ार। देखिए बिहार सरकार की ये रवैया, कहा जाता है कि शिक्षक ही एक ऐसा है जो बिहार में या कहीं भी ऑल इंडिया में अगर एजुकेशन की बात किया जाए, अगर शिक्षक ही है जो लोगों को पढ़ना सिखाता है, बोलना सिखाता है, अगर सड़क पर शिक्षक ही आ जाए तो क्या होगा बिहार राज्य की स्थिति, ये आप खुद समझ सकते हैं। आप देख रहे थे Magadh Live, मैं हूं आपके साथ मनोज कुमार।